नमस्कार, जय हिंद। बायोलॉजी के इस लेक्चर में आप सभी का स्वागत है और आज इस वीडियो में हम लोग जैव प्रक्रम यानी इसके विषय में पढ़ेंगे, होता क्या है। इसके लिए मैं एनसीईआरटी बुक का सहारा लूँगा, उसमें जितनी भी बातें बताई गई हैं मैं आपको लाइव समझाने की कोशिश करने वाला हूं। इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, आपको पूरी जानकारी मिलेगी और ये जो वीडियो है वो सेक्शन बाय सेक्शन आएगा, ठीक है। तो एक एक प्रक्रिया को समझेंगे। देखिए भारती भवन किताब में तो है ना, एक एक प्रक्रिया को, जितनी भी प्रक्रियाएं होती है मनुष्य के आंतरिक शरीर में, उन सभी के बारे में बताया गया है। तो एनसीईआरटी क्या किया है, उसको एक ही साथ में कंबाइन किया हुआ है। तो हम लोग उसको एक्सप्लेन करके पढ़ेंगे, जिसकी वीडियोस आपको एक करके एक एक करके आपको देखने को मिल जाएगी, यानी पार्ट बाय पार्ट आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहली चीज़ ये है कि जैव प्रक्रम में पोषण पढ़ना है और आज हम समझते हैं इसलिए होता क्या है। उसके बाद जितने भी फंक्शंस होंगे उन सभी का डिटेल वीडियो आपको मिलेगा। मैं चाहता हूं कि 30 से 35 मिनट की वीडियोस में आपको पार्ट बाय पार्ट समझाने की कोशिश करें, ताकि आपका भी समय बचा रहे और हम कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को अचीव कर पाएँ, ले पाएँ। चलिए चलते हैं स्क्रीन पर और समझते हैं आज की इस वीडियो को। देखते रहिए Sharma ji education की आज की ये वीडियो।
तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं जिस चैप्टर को, वो है जैव प्रक्रम। ठीक है, जैव प्रक्रम जो है वो बायोलॉजी सेक्शन का पहला चैप्टर है। ठीक है, ये एक पहला चैप्टर है। अगर हम class 10th की बात करें तो class 10th में बायोलॉजी सेक्शन को अलग नहीं किया गया है, ये आता है साइंस की किताब में। ठीक है, कुछ ऐसे प्राइवेट पब्लिकेशन है जो क्या करते हैं कि इन चीज़ों को अलग करके बताते हैं, जैसे कि भारती भवन, ठीक है, एस चंद, ये सारे जो हैं इसको अलग कर देते हैं। तो हम यहाँ पर बिहार बोर्ड वालों के लिए लेकर आए काफ़ी कमाल की एनसीईआरटी का कंसेप्ट, लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों से कहना चाहूँगा कि चैनल को भाई सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा Sharma ji education को, और ज्वाइन कर लीजिएगा टेलीग्राम चैनल। ठीक है, टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और आप सर्च भी कर सकते हैं at the rate Sharma ji zero three. ठीक है, LIKE कीजिए वीडियो को और SHARE कीजिए अपने दोस्तों के साथ। सात बजे का जो ये समय दिया गया है सेवन पी एम रोज़ वीडियोज़ आएगी इस पर, बस सपोर्ट आप बना रखिए। चलिए शुरू करते हैं आज की, let's start. तो अध्याय नंबर छः एनसीईआरटी के अनुसार, अध्याय नंबर एनसीईआरटी के अनुसार साइंस की किताब में अध्याय नंबर है छः भैया। ठीक है, तो जिसका नाम है जैव प्रक्रम। समझते हैं आखिर होता क्या है जैव प्रक्रम, थोड़ा सा इसको जूम कर लेंगे और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे जी। जैव प्रक्रम क्या होता है और आखिर कौन कौन सी बातें इसे बताई गई। देखिए, हम जैव, जैव क्या है उसका सीधा मतलब होता है सजीव से, तथा अजैव यानी उसका सीधा संबंध होता है निर्जीव से।
हम इन दोनों में डिफरेंस कैसे जानेंगे, यानी इसमें अंतर कैसे स्पष्ट करते हैं? यदि हम कुत्ते को दौड़ते हुए देखते हैं या फिर गाय को जुगाली अथवा गली में एक इंसान को जोर से चीखते हुए देखते हैं तो हम समझ जाते हैं कि ये सजीव है। जाहिर सी बात है कि कुत्ता कोई दौड़ रहा है या कोई गाय भैंस या बकरी जुगाली कर रही है, सिर्फ जुगाली करना ही नहीं होता है। मान लीजिए चल रही है, खा रही है, चल रही है, गली में कोई भी इंसान गली पर भी नहीं हो सकता है, रोड पर भी हो सकता है, चल रहा है, जोर से चीख रहा है, चिल्ला रहा है, झगड़ा कर रहा है, तो हम समझते हैं कि यार यार ये सभी लोग सजीव हैं। यदि कुत्ता, गाय या इंसान सो रहे हैं तो क्या तब भी हम यही सोचेंगे कि ये सजीव है? लेकिन यह हम कैसे जानेंगे? आइए इसके भी कुछ क्राइटेरिया होता है जिसमें हम लोग सजीव और निर्जीव के बीच में अंतर स्पष्ट कर देते हैं। ठीक है, हम उन्हें सांस लेते हुए देखते हैं और जान लेते हैं कि वे सजीव है, लेकिन पौधों के बारे में हम कैसे जानेंगे कि वो एक सजीव हैं या फिर निर्जीव? पौधे ना तो यहाँ आपको सांस लेते हुए दिखते हैं, न ही चीखते और चिल्लाते हुए दिखते हैं, ठीक है, और न ही आपको जुगाली करता हुआ दिख जाता है। तो क्या है उनमें ऐसी कौन सी गुण है जिससे हम कहेंगे कि ये एक सजीव है? इसी वीडियो में हम जानेंगे। देखिए, हम में से कुछ कहेंगे कि वे हरे दिखते हैं, लेकिन अब बताइए, अब मैंने भी जैसे क्वेश्चन किया कि पौधे जो है वो सजीव है कि नहीं है, आपने कहा कि हाँ जी सजीव है क्योंकि वो हरे दिखते हैं, लेकिन उनके बारे में आप क्या कहिएगा? लेकिन उन पौधों के बारे में आप क्या कहिएगा जिसकी पत्तियां हरी ना होकर के अन्य रंग की भी होती हैं? ऐसे बहुत सारे प्लांट हैं जिनकी पत्तियां हरे रंग की ना होकर के अलग-अलग रंगों की होती है, लाल, पीले, भूरे, इस तरह के होते हैं। वे समय के साथ वृद्धि करते हैं। आप ये कह सकते हैं कि समय के साथ भैया बढ़ रहे हैं, इसलिए तो है। अतः हम कह सकते हैं कि वे सजीव है, समय के साथ वृद्धि कर रहे हैं तो ये सजीव। देखिए, दूसरे शब्दों में अगर हम कहेंगे तो सजीव के सामान्य कुछ लक्षण होते हैं, ठीक ना, कुछ सामान्य प्रमाण है, कुछ लक्षण है, उनकी कुछ गतिविधियां हैं, गतियां हैं, उस पर हम विचार करते हैं। ये वृद्धि संबंधी या अन्य गतियां हो सकती हैं, लेकिन वह पौधा भी सजीव है जिसमें वृद्धि परिलक्षित नहीं होती है। परिलक्षित कहने का मतलब दिखता तो नहीं है बट होता है। कुछ जंतु सांस तो लेते हैं परंतु उनमें गति स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देती है, ठीक है, लेकिन वे भी सजीव हैं। अतः दिखाई देने वाली गति जीवन के परिभाषित लक्षण के लिए पर्याप्त नहीं है जी। हम ये नहीं कहेंगे कि गति है तो सजीव है, गति नहीं है तो सजीव नहीं है। अब आइए कुछ और भी यहाँ पर चीज़ों को समझते हैं। जैसे देखिए, अति सूक्ष्म स्केल पर होने वाली गति है, मतलब बहुत ही छोटे स्केल पे हो रही है, दिख ही नहीं रहा, आँख से नहीं दिख सकता है उसको, जो नहीं दिखाई देती है। उदाहरण के लिए अणुओं की गति, क्या आप पार्टिकल्स में होने वाली गतियों को देख सकते हैं? हम सभी लोग जानते हैं कि सारी चीज़ें जिस पर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो भी एक पार्टिकल से ही मिलकर के बना हुआ, एक पार्टिकल नहीं बल्कि बहुत सारे पार्टिकल से मिलकर बना हुआ, लेकिन एक जैसे पार्टिकल से मिलकर बना हुआ। लेकिन इनमें भी गतियां हैं, क्या सही में हैं?
आइए, ये एक अदृश्य आणविक गति होती है जो जीवन के लिए आवश्यक होता है। यदि यह प्रश्न किसी व्यवसायी या जीव विज्ञानी से करे तो उनका उत्तर सकारात्मक होगा, जाहिर सी बात है। लेकिन वास्तव में जो है विषाणु के अंदर आणविक गति नहीं होती है। विषाणु यानी कि वायरस जो होता है इसमें कोई भी आणविक यानी कि मॉलिक्यूलर जो वहाँ पे गति है, मोशन है, मॉलिक्यूलर मोशन, वो नहीं होता है जब तक वे किसी कोशिका को संक्रमित नहीं करते हैं। लेकिन यहाँ पे भी एक कंडीशन है कि वायरस में तब तक मोशन नहीं होता है जब तक वो किसी के किसी कोशिका को जो है वो संक्रमित यानी कि उसको इन्फेक्टेड नहीं कर लेते हैं। उससे पहले तो गति नहीं होता है, जैसे इन्फेक्ट किया और वो फिर मोशन में आ जाता है। देखिए, अतः इसी कारण से यह विवाद बना हुआ है कि वास्तव में जो वायरस है वो सजीव है या फिर नहीं है, ठीक ना। चलिए वायरस की बातें बाद में कर लेंगे, अब समझ लेते हैं कि जीवन के लिए आणविक गतियां क्यों आवश्यक है। देखिए, हम पूर्व कक्षा में हमने देख लिया है कि सजीव की जो संरचना होती है वो सुसंगठित होती है। सुसंगठित कहें मतलब उसमें एक अकॉर्डिंग तरीके से बोला जाए तो बहुत सारे पार्टिकल्स या बहुत सारे एलिमेंट मिल करके एक निर्माण करता है, एक बॉडी का निर्माण करता है, ठीक है, सजीव का, जिसमें ऊतक हो सकता है, ऊतकों में कोशिकाएं होती हैं, यानी बहुत सारे कोशिकाओं से मिलकर ऊतक बनते हैं और ऊतकों से मिलकर के हमारा अंग बनता है, ठीक है ना। और यही अंग मिलकर के हमारा अंगतंत्र का निर्माण करते हैं और यही अंगतंत्र मिलकर के पूरे बॉडी में, पूरे बॉडी का निर्माण करती है, ठीक है। देखिए, कोशिकाओं में जो है छोटे-छोटे घटक होते हैं। आइए छोटे फिर चीज़ों को समझेंगे। हमारा जो शरीर है वो ऊतक से मिलकर बना हुआ है, लेकिन ऊतकों से छोटा जो इकाई है वो होती है कोशिका, और कोशिका में भी छोटे-छोटे घटक होते हैं। और सजीव की यही संगठित एवं सुव्यवस्थित संरचना समय के साथ-साथ पर्यावरण के प्रभाव के कारण विघटित होने लगती है। चलिए इसको समझते हैं कि आखिर ये कहना क्या चाह रहा है। अगर यह व्यवस्था टूटती है तो जीव और अधिक समय तक जीवित नहीं रह पाएगा। अतः जीवों के शरीर को मरम्मत तथा अनुरक्षण की आवश्यकता होती है, क्योंकि ये सभी संरचनाएं अणु से मिलकर बनी होती है। अतः उन्हें अणुओं को लगातार गतिशील बनाए रखना चाहिए। सजीवों में अनुरक्षण प्रक्रम कौन से हैं इसको खोजेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको जितनी भी बातें की इसको थोड़ा सा आसान भाषा में समझाने की कोशिश कर देता हूँ। देखिए, इन्होंने ये कहा है कि जो मान लीजिए कि एक सेल है, ठीक है, और सेल के अंदर भी बहुत सारे पार्टिकल्स पाए जाते हैं जिसको हम लोग मॉलिक्यूल कह सकते हैं आसान भाषा में, या ठीक है ना।
अणु कह सकते हैं, इसमें एक गतियां होती हैं, लेकिन समय के साथ साथ अगर ये बंद हो जाए, ख़त्म हो जाए, तो ये जो है ना पर्यावरण के प्रभाव के कारण विघटित होने लगती है। विघटित मतलब ख़त्म होने लगता है, ठीक ना। तो यह जो व्यवस्था है ये पूरे मॉलिक्यूल सेल, सेल से बना टिश्यू, ठीक है, यानी ऊतक, तो ये जो ऊतक वाली संरचना है, जो सुसंगठित संरचना है, इसकी व्यवस्था टूटने लगती है। अगर सेल खराब होना शुरू हो जाएगा तो सारा सेल खराब हो जाएगा और एक निश्चित समय पर पूरा का पूरा बॉडी ही खराब हो जाएगा। तो जीवों को अधिक समय तक जीवित रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका मरम्मत करेंगे जी, और मरम्मत करने के लिए कुछ ना कुछ तो बाहर से चीज़ें चाहिए होंगी ताकि इसमें जो अणु है वो गतिशील रहे। तो इसको बोलेंगे हम लोग कि कुछ प्रक्रम होंगे, उन्हीं प्रक्रमों को हम जीवों में होने वाले प्रक्रम के नाम से जानते हैं, जिसे हम लोग जैव प्रक्रम भी कहते हैं। अनुरक्षण कहने का मतलब है जीवों की सुरक्षा, ठीक है ना, कि जीवों की सुरक्षा कैसे होगी, तो उसके कोई प्रक्रम होंगे, कोई सिद्धांत होगा, कोई थ्योरी होगा, कोई ना कोई चीज़ें यहाँ पे होंगी जो सजीव में पाई जाती होगी और उसी की मदद से क्या होता होगा, उसी की मदद से हम लोग जीवित हैं। चलिए अब समझते हैं कि जैव प्रक्रम होता क्या है, थोड़ा सा डिटेल में यहाँ समझाने की कोशिश की जाएगी। देखिए, जीवों का जो अनुरक्षण कार्य है वो निरंतर होना चाहिए। जाहिर सी बात है अगर निरंतर नहीं होगा, टिश्यू खराब हो जाएंगे, सेल्स खराब हो जाएंगे और बॉडी जो है वो ख़त्म हो जाएगी। उस समय भी चलता रहता है जब वे कोई विशेष कार्य नहीं करते हैं। विशेष कार्य कहने का मतलब, जैसे मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं अभी बैठा हुआ हूँ और अब मैं कलम से इन सारी चीज़ों को समझा रहा हूँ और बोल भी रहा हूँ, तो ये एक इस तरह की गतिविधियाँ हो रही है जो सामान्य से ज़्यादा है, मतलब ऐसा कहा जाए कि विशेष है, ठीक है ना। अब मैं सो जाऊँ, ठीक है, और सोने के बाद ना तो मैं बोल रहा हूँ, ना मैं कोई अपने शरीर का अंग को हिला रहा हूँ या उसको गति में नहीं डाल रहा हूँ। यहाँ उसने एक एग्जाम्पल दिया है कि कक्षा में अगर आप बैठे हुए हैं तो उस समय भी यह अनुरक्षण का काम चलता रहना चाहिए, ठीक है। अगर आप सोए हुए भी हैं तब भी आपका अनुरक्षण यानी कि जीवित रहने का कार्य चलता रहना चाहिए। वे सभी प्रक्रम जो सम्मिलित रूप से अनुरक्षण का कार्य कराती है वो जैव प्रक्रम कहलाती है। अगर हम इसको डेफिनेशन से देखेंगे तो ये लिख सकते हैं कि किसी भी सजीव के लिए या उसका अनुरक्षण के लिए जो भी प्रक्रम है, जो भी कार्य है, अगर वो सम्मिलित रूप से हो रहे हैं, उसके अनुरक्षण के लिए हो रहे हैं, तो वो चीज़ें कहलाएगी जैव प्रक्रम।
चलिए अब यहाँ पे आगे कुछ बातें लिखी गई है, थोड़ा सा इसको भी हम समझते हैं। देखिए अभी क्या रहा है, क्योंकि क्षति तथा टूट फूट रोकने के लिए अनुरक्षण प्रक्रम की आवश्यकता होती है, ठीक है। अब बॉडी में कहीं चोट लग गया, कट हो गया, तो उसको क्या करेगा, ये रोकेगा। कौन रोकेगा? मान लीजिए अनुरक्षण करेगा, अनुरक्षण मतलब उसको रोकना या उसको सही करना, ठीक ना। तो उनके लिए हमारे पास ऊर्जा की ज़रूरत होगी, ठीक है। उसके लिए हमारे पास ऊर्जा की ज़रूरत होगी, और ऊर्जा कैसे मिलेगी तो इसके विषय में आगे बताया जाएगा। तो यह जो ऊर्जा है वो एकल जीव के शरीर यानी एक जीव के शरीर से बाहर आती है, इसलिए ऊर्जा का जो स्रोत है वह बाहर के जीव के शरीर में स्थानांतरण के लिए कोई प्रक्रम होना चाहिए। यानी कि देखिए एक थ्योरी है कि ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है, ठीक है, उत्पन्न भी नहीं किया जा सकता है, और इसको न तो नष्ट किया जा सकता है, दोनों में से कोई नहीं किया जा सकता है। ये सिर्फ ट्रांसफ़र हो सकता है, एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफ़र हो सकता है। यानी कि इस ऊर्जा को पाने के लिए हम किसी और के बॉडी से अपने अंदर लाएंगे, ठीक है। इस ऊर्जा के स्रोत को हम भोजन कहते हैं, ठीक है। अब ये शरीर के अंदर लेने वाले प्रक्रम को पोषण कहते हैं। हम जो खाएंगे उसे कहेंगे भोजन, और बॉडी जो हमारा इस भोजन से ऑब्जर्व करेगा उसे कहेंगे पोषण, ठीक है। यदि जीव में शारीरिक वृद्धि होती है तो इसके लिए उसे बाहर से अतिरिक्त कच्ची सामग्री की भी आवश्यकता होगी। अब जाहिर सी बात है कि एक व्यक्ति छोटा है तो इसे बड़ा होने के लिए ऊर्जा की ज़रूरत होगी। ऊर्जा जब इसको मिलेगा, बॉडी में पोषण होगा, भोजन करेंगे तो पोषण होगा, जितने भी नए नए टिश्यू हैं वो बनेंगे, तभी तो हमारा बॉडी विकसित होगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि हमको अतिरिक्त कच्ची सामग्री, कच्ची मतलब बोले तो रॉ मटेरियल की ज़रूरत होगी। ये जो रॉ मटेरियल है जिसे हम लोग भोजन के नाम से भी जानते हैं। अब देखिए, क्योंकि पृथ्वी पर जीवन कार्बन आधारित अणुओं पर निर्भर है, अतः अधिकांश खाद्य पदार्थ भी कार्बन आधारित है। अब ये चीज़ आपको नहीं समझ में आया होगा, मैं आपको समझा देता हूँ कि इस पृथ्वी पर जितने भी बॉडीज़ हैं, ठीक है, वो सभी कार्बन आधारित हैं, कार्बन पर आधारित हैं। सारे बॉडी में कार्बन जो तत्व है, जो एलिमेंट है, वो पाए जाते हैं, ठीक है। तो इस पृथ्वी पर बात की जा रही है, अन्य ग्रह की बात नहीं की जा रही है। तो पृथ्वी पर क्या है कि जितने भी जो जीवन है वो कार्बन आधारित अणुओं पर निर्भर है। अब किसी भी चीज़ों को अगर हमको जानना होता है ना कि ये कितने साल पुराना है, तो यहाँ पे कार्बन का ही प्रयोग किया जाता है, उससे निकाला जाता है। ठीक है, ये तो बात की चीज़ें हैं। तो अधिकांश पदार्थ में जो है कार्बन पाया जाएगा। अब इन कार्बन स्रोतों की जो जटिलता के अनुसार विविध जीव प्रकार के जो पोषण प्रक्रम जो प्रयुक्त किए जाते हैं। अब देखिए, हर बॉडी के लिए, हर किसी के लिए अलग-अलग प्रकार के लिए पोषण प्रक्रम होंगे। ठीक है, अब इस पोषण प्रक्रम में कोई कुछ और खाएगा तो कोई कुछ और खाएगा। ज़रूरी नहीं है कि जो एक व्यक्ति खाए, जो एक प्राणी खाए, एक सजीव खाए, वही भोजन को दूसरा सजीव भी ग्रहण करे, ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। तो इस प्रकार के भिन्न प्रकार के पोषण प्रक्रम चलेंगे। आइए यहाँ पे हम आगे पढ़ते हैं कि क्या कह रहा है। देखिए, चूँकि पर्यावरण किसी एक जीव के नियंत्रण में तो है नहीं, यानी एक टाइप के जीव इस पूरे पर्यावरण में नहीं पाए जाते, यानी कि इसका नियंत्रण भी एक जैसा नहीं है। अतः ऊर्जा के जो बाह्य स्रोत होंगे वो विविध प्रकार के हो सकते हैं, मतलब अलग-अलग प्रकार के हो सकते हैं। शरीर के अंदर जो ऊर्जा के इन स्रोतों के विघटन या फिर निर्माण की जो आवश्यकता होगी, जिससे ये अंततः ऊर्जा के एक समान स्रोत में परिवर्तित हो जाने चाहिए। यानी कि बॉडी के अंदर जो भी ऊर्जाएं मिलेंगी उसका जो स्रोत होगा या जो उसका निर्माण करने वाला होगा, स्रोत के से जो विघटन निर्माण होगा या विघटन होगा जिसकी ज़रूरत होगी, वह एक स्रोत में परिवर्तित होने चाहिए। ठीक है ना, ऊर्जा के एक स्रोत में। इसका हम आगे एग्जाम्पल्स भी देखेंगे तो हमको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। देखिए, यह जो है विभिन्न आणविक गतियों के लिए एवं विभिन्न जीव शरीर के अनुरक्षण तथा शरीर की वृद्धि के लिए आवश्यक अणुओं के निर्माण में उपयोगी है। यानी देखिए, जो भी एलिमेंट हमें या भोजन के रूप में या फिर पोषण के रूप में मिलेगा, वो ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ एक ही जैसे प्राणी के लिए जो है उपयोगी हो। हो सकता है कि उससे दो या दो से ज़्यादा प्राणियों के लिए भी वो उपयोगी हो। उसके अंदर जो भी आणविक गति होगी, जो ऊर्जा के रूप में हम पोषण के फॉर्म में यानी पोषण लेंगे, वो हमारे बॉडी में जाएगी। हो सकता है कि वही चीज़ें दूसरे के बॉडी में जा कर के अन्य प्रकार के अनुरक्षण का कार्य करेंगी। इसके लिए जो है हम लोग शरीर के अंदर रासायनिक क्रियाओं की एक श्रृंखला की आवश्यकता है, जिसे हम लोग उपचयन या अपचयन अभिक्रियाएं अणुओं के विघटन की कुछ सामान्य रासायनिक युक्तियां के बारे में जानेंगे और उससे हम समझेंगे कि अपचयन क्या होता है, उपचयन क्या होता है और ये अपचयन क्या होता है।
आइए आगे समझते हैं, आगे इसमें क्या कह रहा है। आगे कह रहा है कि इसके लिए बहुत से जीव शरीर के बाहरी स्रोत से ऑक्सीजन प्रयुक्त करते हैं। प्रयुक्त करने का मतलब लेना, शरीर के बाहरी क्षेत्र से, बाहरी स्रोत से ले रहे हैं। शरीर के बाहर से ऑक्सीजन को ग्रहण करना तथा कोशिकीय आवश्यकता के अनुसार खाद्य स्रोत के विघटन में उसका उपयोग श्वसन कहलाता है। यानी कि हम अपने बॉडी के किसी एक विभिन्न पार्ट से बाहर वायुमंडल में उपस्थित ऑक्सीजन को अपने अंदर लेते हैं और यही ऑक्सीजन हमारे पूर्ण कोशिकाओं में पहुंच करके खाद्य स्रोत से जो भी चीज़ें, जो भी पोषण प्राप्त हुआ है उसका विघटन करता है, तो उसका जो उपयोग है वो श्वसन कहलाता है। ठीक है, अब समझते हैं कि अगर एक एक कोशिकीय जो जीव है उसकी पूरी सतह जो है वो पर्यावरण के संपर्क में रहती है, अतः उन्हें भोजन ग्रहण करने के लिए, गैसों का आदान प्रदान करने के लिए या फिर वर्ज्य पदार्थ के निष्कासन के लिए किसी विशेष अंग की आवश्यकता नहीं होती। एक कोशिकीय जिसका यूनिसेलर या यूनिसेल बॉडी कहेंगे, इसमें होता यह है कि उस प्राणी का एक ही सेल होता है। हम लोग बहुत सारे सेलों से, बहुसंख्यक सेल ऐसे कहेंगे कि हम लोग मल्टी सेलुलर हैं, मल्टी सेलुलर। तो हमारे पास बहुत सारे कोशिकाएं हैं, लेकिन जो एक कोशिका है उनका पूरा बॉडी जो है पर्यावरण के संपर्क में रहता है। अब इनके लिए भोजन ग्रहण करने के लिए कोई अलग से हाथ पैर मुंह नहीं बनाए गए हैं और गैसों का आदान प्रदान श्वसन के लिए अलग से कोई यहाँ पर आ, कोई अंग विकसित नहीं हुआ है। साथ ही साथ भोजन ग्रहण करने और जो मल मूत्र त्यागने के लिए या उसका वर्ज्य पदार्थ को निष्कासन के लिए किसी विशेष अंग की आवश्यकता ही नहीं होती है। तो कैसे करते होंगे इसके बारे में भी हम आगे बात करेंगे। लेकिन जब जीव के शरीर का आकार बढ़ता है तथा शारीरिक अभिकल्प अधिक जटिल होता जाता है। अब जैसे जैसे सेल्स बढ़ेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि एक ही सेल सारे कार्यों को करेगा, तो इसके लिए यहाँ पे जटिलता सामने आती है। तब क्या होता होगा आइए जानते हैं। देखिए, बहुकोशिकीय जीवों में सभी कोशिकाएं अपने आसपास के पर्यावरण के सीधे संपर्क में नहीं रह सकती, जाहिर सी बात है। अतः विसरण सभी कोशिकाओं की आवश्यकता की पूर्ति नहीं कर पाता है या नहीं कर सकता है। यानी जो भी चीज़ें, जो भी सेलुलर, जो भी सेल हम लोगों का वायुमंडल के संपर्क में रहेगा, पर्यावरण के संपर्क में रहेगा, तो वो तो कर सकता है, कुछ ही कर सकता है, सारे नहीं कर सकते हैं।
कुछ बाहर हैं और कुछ हमारे बॉडीज़ के अंदर हैं, इंटरनल पार्ट में है, तो वो कैसे करेंगे, तो उनके लिए हम समझेंगे। देखिए, हम पहले भी देख चुके हैं कि बहुकोशिकीय जीवों में विभिन्न कार्यों को करने के लिए भिन्न भिन्न अंग विशिष्टकृत हो जाते हैं, मतलब अलग-अलग अंग बन जाते हैं, जैसा कि मैंने आपको अभी बता दिया। हम इन विशिष्टीकृत ऊतकों से तथा जीव के शरीर में उनके संगठन से परिचित हैं। जाहिर सी बात है कि हमारे पास बहुत सारे अंग हैं तो उनसे हम परिचित हैं और सारे अंग अलग-अलग प्रकार के कोशिकाओं से मिलकर के बने हैं, अलग-अलग ऊतकों से मिलकर बने। अतः इसमें कोई भी आश्चर्य नहीं है कि भोजन तथा ऑक्सीजन का जो अंतर्ग्रहण है वो भी विशिष्टकृत ऊतकों का ही कार्य है। यानी कि जो भोजन हम लोग लेते हैं, जो ग्रहण करते हैं, या भोजन का पचना जो होता है वो विभिन्न विभिन्न अंगों से ही होता है और अलग-अलग अंग अलग-अलग प्रकार के जो कोशिकाओं या फिर ऊतकों से मिलकर के बने होते हैं। परंतु इससे एक समस्या पैदा होती है, यद्यपि भोजन एवं ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण कुछ विशेष अंगों के द्वारा होता है, परंतु शरीर के सभी भागों में इनकी आवश्यकता होती है। तो फिर आखिरकार ये जो ऑक्सीजन है, ये भोजन के जो हम लोग ग्रहण करते हैं उससे प्राप्त जो ऊर्जा है वो कैसे पूरे बॉडी में पहुंचेगी, इसके विषय में हम आगे जानते हैं। तो अब हम समझते हैं कि इस स्थिति में जो है भोजन एवं ऑक्सीजन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए एक वहन तंत्र की ज़रूरत होगी। देखिए, सबसे पहले आप ये समझिए कि जैसे जैसे हमारा बॉडी, मान लीजिए कि हमारा एक बॉडी है, ये ये पूरा, ठीक है, ये मैंने आपको सिंपल बता दिया ऐसे कि मान लीजिए हमारा बॉडी है और इसमें, इस बॉडी में अलग-अलग प्रकार के अंग पाए गए, ठीक है, अलग-अलग प्रकार के अंग पाए गए। अब एक अंग को क्या मिल रहा है, कोई ना कोई कार्य सौंप दिया गया है। अब उसको वो कार्य सौंप देने के बाद सारे लोगों तक ऊर्जा कैसे पहुंचेगी, तो इसके लिए एक वहन तंत्र की आवश्यकता होगी। और ये वहन तंत्र किन किन चीज़ों को ढोएगा, इसके विषय में आइए जानते हैं। जब रासायनिक अभिक्रियाओं में कार्बन स्रोत तथा ऑक्सीजन का उपयोग ऊर्जा प्राप्ति के लिए होता है, ठीक है, जब भी रासायनिक जो अभिक्रिया होगी हमारे अंदर होगी, हमारे बॉडीज़ के अंदर होगी, तो कार्बन स्रोत तथा ऑक्सीजन का जो उपयोग होगा ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए होगा। तो ऐसे उपोत्पाद भी बनते हैं, यानी ऐसे कुछ प्रोडक्ट बनते हैं जो शरीर की कोशिकाओं के लिए केवल अनुपयोगी होते हैं, बल्कि वे हानिकारक भी हो सकते हैं। हमारे बॉडीज़ में जो भी चीज़ें हम इनटेक करते हैं, लेते हैं, तो सारी चीज़ें वहाँ पर सही नहीं होती है शरीर के लिए, कुछ चीज़ें बेकार होती है, अपशिष्ट होती हैं।
तो वैसे पदार्थ क्या करते हैं कि हानिकारक तो होते ही हैं और अनुपयोगी भी होते हैं। तो इन अपशिष्ट उत्पादों को बाहर शरीर से कैसे निकाला जाए, तो उसके लिए भी हम लोग एक अलग प्रकार के एक तंत्र की ज़रूरत होगी और इस यहाँ पे जो प्रक्रिया होगा उसे हम लोग उत्सर्जन कहेंगे। ठीक है, यदि बहुकोशिकीय जीवों में शरीर अभिकल्पना के मूल नियमों का पालन किया जाता है तो उत्सर्जन के लिए विशिष्ट ऊतक विकसित हो जाएगा, ऑटोमेटिकली हो जाएगा। ठीक है, इसका अर्थ है कि परिवहन तंत्र की आवश्यकता अपशिष्ट पदार्थों को कोशिका से इस उत्सर्जन ऊतक तक पहुंचाने की होगी। जो भी चीज़ें, जो भी उत्सर्जन तंत्र तक पहुंचाने के लिए जो भी यहाँ पर तंत्र यानी सिस्टम को बनाया जाएगा जिसमें अलग-अलग सेल्स पार्टिसिपेट करेंगे, टिश्यूज़ पार्टिसिपेट करेंगे, वो उत्सर्जन तंत्र तक लाएगा। फिर ये उत्सर्जन तंत्र अलग जो अलग प्रकार की कोशिकाओं या फिर ऊतक से बने होंगे, ये उस चीज़ों को बाहर निकालेगा। तो कुल मिलाकर हम बात करें तो, तो हमारे शरीर में जो अनुरक्षण के लिए होती हैं वो अलग-अलग प्रकार के प्रक्रम होते हैं और इन प्रक्रमों को करने के लिए, अनुरक्षित करने के लिए अलग-अलग प्रकार के सिस्टम ऑटोमेटिकली बन जाते हैं, बॉडीज़ में विकसित हो जाते हैं। यहाँ पे कुछ प्रश्न है जिसका हल हम आने वाले वीडियोस में आपको करा देंगे, एक एक करके एक्सप्लेन करके, तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ। और यहाँ पे पहला हमारा टॉपिक आता है जो कि है पोषण। अब इस पोषण के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में बस इतना ही रहेगा। हम मिलते हैं आपसे सात बजे कल शाम में, ज़रूर से देख लीजिएगा नेक्स्ट वीडियो। और ऐसे कर कर के और भी बहुत सारे पार्ट हैं, हम इसमें टाइप भी पढ़ेंगे, स्वपोषी पोषण क्या होते हैं, उसके बाद कुछ क्रियाकलापें वगैरह हैं उसको भी देखेंगे हम लोग। ठीक है, अब पोषण अपना जीव कैसे करता है इसके बारे में भी पढ़ेंगे। उसके बाद यहाँ पे हम चीज़ों को देखेंगे कि मनुष्य में कैसे पच पाचन तंत्र विकसित हुआ है, कैसे भोजन पचते हैं। ठीक है, तो ये हम नेक्स्ट वाली वीडियोज़ में कर लेंगे। उसके बाद आने वाली जो भी वीडियोज़ होंगी उसमें हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को चर्चा करें।
तो दोस्तों बस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको इन सारी चीज़ों के बारे में पता चल गया होगा, जो भी चीज़ें मैंने आपको आपको बताई। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट में। स्टे ट्यून्ड रहिए, सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा Sharma ji education YouTube channel को। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। नमस्कार।